Hello guys, I am Rikky and you're most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. Modern physics, आधुनिक भौतिकी चल रहा है और जो टॉपिक आज देखने वाले हैं वो है नाभिकीय बल या nuclear force. तो नाभिकीय बल या nuclear force क्या होता है, अंत तक बने रहिएगा, बहुत बेहतरीन वीडियो होगी और सॉलिड नॉलेज मिलेगी आपको। तो नाभिकीय बल क्या है या nuclear force क्या है? तो एक ऐसा बल जो किसी एटम के नाभिक में उत्पन्न होता है उसको नाभिकीय बल कहते हैं। ये तो आप नॉर्मली समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक फिगर आपको दिख रहा होगा, तो इस फिगर में यह जो आप बॉक्स जैसा देख रहे हैं, ये बॉक्स नुमा जो बनी हुई है, ये एक न्यूक्लियस है, एक नाभिक है। और जो रेड रेड दिख रहा है ये प्रोटॉन है और जो ब्लू ब्लू दिख रहा है ये न्यूट्रॉन है। तो एक ऐसा बल, ये और ये जो ब्लैक वाला है ये इलेक्ट्रॉन है जो इसके चारों ओर चक्कर लगा रही है। आप जानते हैं किसी भी एटम के अंदर ये चीज़ें विद्यमान होती है, एक न्यूक्लियर होता है जिसके चारों ओर आप जानते ही इलेक्ट्रॉन अपनी कक्षाओं में चक्कर लगाता है ऊर्जा स्तर के इससे। तो यहाँ पर जैसे जो रेड वाला है प्रोटॉन है, जो ब्लू है न्यूट्रॉन है। तो एक ऐसा बल जो एटम के न्यूक्लियर से उत्पन्न होता है या न्यूक्लियर में होता है, या दूसरे शब्दों में कह सकते हैं एक ऐसा बल जो किसी एटम के नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को आपस में जोड़ के रखता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, नाभिकीय बल बोलते हैं। साफ बात है, एक ऐसा बल जो एटम के अंदर न्यूक्लियर में है ना, किसको किसको, न्यूट्रॉन को और प्रोटॉन को जोड़ के रखता है, उसको क्या बोलते हैं, नाभिकीय बल कहते हैं। अगर यदि आप इसको डिफिनेशन के तौर पर देखेंगे तो हम पहले नाभिकीय बल को डिफाइन करते हैं। ये बात देखिएगा आप, इसको इसका डिफिनेशन देख लेते हैं क्या, कि जो आकर्षण बल, जो आकर्षण बल, जो आकर्षण बल परमाणु नाभिक में, परमाणु नाभिक में किसको किसको, परमाणु नाभिक में न्यूक्लियनों को, है ना, न्यूक्लियनों को, न्यूक्लियनों को, न्यूक्लियनों को, न्यूक्लियॉन, देखिए न्यूक्लियॉन में क्या होता है, अगर आप न्यूट्रॉन लिख रहे हैं, प्रोटॉन लिख रहे हैं, तो दोनों अलग-अलग न्यूट्रॉन और अलग प्रोटॉन लिखते हैं। लेकिन अगर आप न्यूक्लियॉन लिखते हैं तो न्यूक्लियॉन का मतलब ही होता है कि इसमें न्यूट्रॉन भी आ गया और प्रोटॉन भी आ गया। हम ब्रैकेट में लिख देते हैं, है ना, न्यूट्रॉन और प्रोटॉन, न्यूट्रॉन एंड प्रोटॉन, ये दोनों ही चीजें इसमें आ जाएगी, न्यूट्रॉन भी और प्रोटॉन भी। तो जो आकर्षण बल परमाणु नाभिक में न्यूक्लियनों को अर्थात न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को आपस में या परस्पर बंधे रखती है, परस्पर परस्पर बंधे रखती है या बांधे रखती है, परस्पर बांधे रखती है, परस्पर बांधे रखती है, वे नाभिक कहलाते हैं, वे नाभिकीय बल कहलाते हैं, सॉरी वे नाभिकीय बल कहलाते हैं। तो यहां से आप इसका डिफिनेशन समझ गए कि नाभिकीय बल क्या होता है और किसे कहते हैं। तो एटम के अंदर एक की नाभिक का एक ऐसा बल जो नाभिक में न्यूट्रॉन को और प्रोटॉन को परस्पर बांध के रखता है, उस बल को हम लोग क्या बोलते हैं, नाभिकीय बल या nuclear force बोलते हैं। अब देखिए समान, अब, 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 अब अगर नाभिक में देखिएगा तो प्रोटॉन भी है और न्यूट्रॉन भी है। अगर यदि हम प्रोटॉन को लेकर चलें, हम पॉजिटिव चार्ज धन आवेशित प्रोटॉन को लेकर चलें, रेड वाले को लेकर चलें, तो आप जानते हैं कि एक प्रोटॉन और जो दूसरा प्रोटॉन है दोनों सेम हो जाएगा। तो सेम होने से क्या करता है, वे एक दूसरे को रिपेल करते हैं, अर्थात प्रतिकर्षित, प्रतिकर्षित करते हैं, मतलब एक दूसरे से दूर हटाते हैं। ये बात सोचने वाली है, अगर एक प्रोटॉन और एक प्रोटॉन अर्थात दो प्रोटॉन को एक साथ लाएंगे तो वो क्या करेगा, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करेगा, रिपेल करेगा, खुद से दूर हटाएगा। तो भाई अगर प्रोटॉन प्रोटॉन को खुद से दूर हटा रहा है साथ लाने पर, तो फिर इस नाभिक में एक साथ कैसे एडजस्ट है? ये बात सोचने वाली है कि अगर प्रोटॉन प्रोटॉन को प्रतिकर्षित करता है, रिपेल करता है, रिपेल्सिव फोर्स उसमें लगता है, एक दूसरे को दूर हटाता है, तो फिर नाभिक के अंदर तो हम देखते हैं कि बहुत सारे प्रोटॉन एक साथ होते हैं, न्यूट्रॉन भी होता है, ये कैसे हो रहा है? तो प्रोटॉन को तो प्रोटॉन से हटा देना चाहिए था, लेकिन ऐसा होता नहीं है। आप नाभिक में देखेंगे कि यहाँ प्रोटॉन प्रोटॉन साथ में है। इसके पीछे लॉजिक ये होता है दोस्त कि जब प्रोटॉन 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 के मध्य जो प्रतिकर्षण बल लगता है, जो एक दूसरे को अलग करने का बल लगता है, वह बल इस नाभिकीय बल की तुलना में क्या होता है, कम पड़ जाता है। इसलिए क्या होता है कि नाभिकीय बल हावी हो जाता है और जो प्रोटॉन प्रोटॉन के बीच का प्रतिकर्षण बल है वो नगण्य कम हो जाता है। इसलिए क्या होता है, ऐसी संरचना बनती है कि नाभिक में प्रोटॉन भी होता है और नाभिक में न्यूट्रॉन भी होता है, जबकि प्रोटॉन प्रोटॉन को प्रतिकर्षित करता है, रिपेल करता है, दूर हटाता है, लेकिन नाभिकीय बल का मान ज्यादा है प्रोटॉन प्रोटॉन के प्रतिकर्षण बल से, इसलिए सब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एक साथ रह जाते हैं। अभी इसको हम लोग समझेंगे कि समान आवेश के कारण प्रोटॉन प्रोटॉन में क्या करता है, प्रतिकर्षण होता है, परंतु इस प्रतिकर्षण के बावजूद जो है ये नाभिक अस्थायी होता है। मतलब कि प्रोटॉन प्रोटॉन में प्रतिकर्षण है, एक दूसरे को अलग करता है, लेकिन फिर भी आप जानते हैं कि नाभिक क्या है, स्टेबल है, अर्थात अस्थाई है, क्योंकि नाभिकीय बल प्रतिकर्षण बल से क्या होता है, अधिक हो जाता है। जो नाभिकीय बल है वह प्रोटॉन प्रोटॉन के प्रतिकर्षण बल से अधिक होता है। तो इसको भी आप यहां पर यह कर सकते हैं क्या कि प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है। समान आवेश के, समान आवेश के कारण देखिए दो प्रोटॉन के बीच पॉजिटिव होगा तो समान आवेश के कारण, समान आवेश के कारण प्रोटॉन में क्या होता है, प्रतिकर्षण होता है। कारण प्रोटॉन में, में प्रतिकर्षण होता है या रिपेल करते हैं, प्रतिकर्षण होता है। और देखिए प्रतिकर्षण होता है तो फिर, फिर भी वह क्या होता है, परंतु इस प्रतिकर्षण के बावजूद भी जो है वह नाभिक क्या होता है, अस्थाई होता है। यहां लिख सकते हैं परंतु, है ना, परंतु वह नाभिक अस्थाई होता है। इस प्रतिकर्षण के बावजूद नाभिक जो है वह क्या होता है, अस्थाई हो जाता है, अस्थाई होता है। अब यह बात सोचने वाली है, अस्थाई होता है। अगर यदि दो प्रोटॉन एक दूसरे को रिपेल कर रहा है तो फिर नाभिक अस्थाई होने का सवाल ही नहीं उठता है। तो अगर दो प्रोटॉन एक साथ है, रिपेल करने के बावजूद भी मौजूद है, तो इसके सब, इसका सबसे बड़ा कारण है कि जितना फोर्स से वो रिपेल करता है उससे कई गुना ज्यादा फोर्स से जो इसका नाभिकीय बल है वह उसको पकड़ के रखता है। और इसी पकड़ने के वजह से दो प्रोटॉन जो है आ, साथ होने के बावजूद भी नाभिक क्या होता है, स्टेबल होता है, अर्थात अस्थाई होता है। तो ये बात जो है इसमें समझने योग्य बात है। नाभिकीय बल प्रतिकर्षण बल से अधिक होता है। यहां लिख सकते हैं क्योंकि, क्योंकि नाभिकीय बल, नाभिकीय बल जो है यह नाभिकीय बल प्रतिकर्षण बल से ज्यादा होता है, प्रतिकर्षण बल से ज्यादा होता है, प्रतिकर्षण बल से ज्यादा होता है। ठीक है, अब तो यहां से ये बात समझ में आ गई कि जो है प्रोटॉन प्रोटॉन का सेम आवेश होने के बावजूद भी वह एक दूसरे को रिपेल करती है, लेकिन उसके बावजूद भी नाभिक क्या होता है आपका, अस्थाई होता है। तो इसका कारण यही है कि नाभिकीय बल ज्यादा है और प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य जो प्रतिकर्षण बल है वो कम है। अब नाभिकीय बल जो है कितना दूरी पर काम करता है, है ना, नाभिकीय बल का भी एक एरा होगा, एक क्षेत्र होगा जहां तक वो काम करता है। तो याद रखिएगा नाभिकीय बल जो है, यहां पर लिख सकते हैं नाभिकीय बल केवल, नाभिकीय बल जो nuclear force है यह केवल कितना से कितना, देखिए इसका एक, एक रेंज है, तो टू फर्मी टू थ्री फर्मी, दो फर्मी से तीन फर्मी, यह जो है दो फर्मी से तीन फर्मी, ये एक डिस्टेंस है। इसी डिस्टेंस तक नाभिकीय बल जो है आपका काम करता है, इतना दूरी तक ही सक्रिय रहता है, इतना दूरी तक ही सक्रिय अर्थात एक्टिव होता है। इसके बाद जो है आपका ये एक्टिवनेस का खत्म हो जाता है। तो अगर आपसे यह प्रश्न पूछा जाता है कि नाभिकीय बल कितना, किस किस दूरी तक, किस रेंज तक जो है एक्टिव होता है, सक्रिय होता है, तो याद रखिएगा दो फर्मी, टू फर्मी से थ्री फर्मी तक, दो फर्मी से तीन फर्मी तक जो है आपका नाभिकीय बल एक्टिव होता है। इसके बाद जो है वह काम नहीं करता है। तो आपको फर्मी में अगर हमने लिखा तो आपको फर्मी का मतलब समझ में नहीं आता होगा कि ये कैसी मात्रक है। तो हम इसको समझ, ये इसको जानने के लिए हम एक काम कर देते हैं। याद रखिएगा जो एक फर्मी होता है, एक फर्मी में ten to the power minus fifteen metre होता है। तो यहाँ लिख सकते हैं एक फर्मी इक्वल टू, है ना, एक fermi equal to ten to the power minus fifteen metre. तो अब तो आप अंदाज लगा सकते हैं कि एक फर्मी में दस पर पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है। ये याद रखिएगा, एक फर्मी में दस पर पावर माइनस पंद्रह मीटर होता है और यहाँ दो से तीन फर्मी की बात हो रही है, इतना दूरी तक कम काम करता है। तो नाभिक का रेंज तो बहुत छोटा है ना, बहुत छोटा सा, ये तो इतना बड़ा दिखा गया है, लेकिन नाभिक, एटम का नाभिक क्या होता है, बहुत छोटा चीज है, उसके अंदर की बात होती है। तो यह जो है आपको याद रखना है कि नाभिकीय बल केवल दो फर्मी से तीन फर्मी तक की दूरी पर तक ही सक्रिय होता है और एक फर्मी में ten to the power minus fifteen जो है आपका वो मीटर होता है। तो ये चीज जो है ध्यान रख लेना है और आगे देखना है, ठीक है। अब देखिए, आधुनिक विचारों के अनुसार जो नाभिकीय बलों की उत्पत्ति है नाभिकीय कण के मध्य मेसॉन के विनिमय से होता है। किससे होता है? तो मेसॉन के विनिमय से। अब यहाँ अगला पॉइंट जो होगा इसको समझेंगे हम लोग कि एक मिनट देखिए, आधुनिक विचार के अनुसार क्या है कि नाभिकीय बल की जो उत्पत्ति होता है वह नाभिकीय कण के मध्य मेसॉन के विनिमय से होता है। इस बात को समझिएगा हम क्या बोल रहे हैं, है ना। आधुनिक विचार के अनुसार जो आपका आधुनिक विचार है इसमें आपका कहा, कहा गया है कि लिख लिख देते हैं, आधुनिक विचार के अनुसार, आधुनिक विचार के अनुसार नाभिकीय बलों की उत्पत्ति, देखिएगा बहुत बेहतरीन बात है कि ये नाभिकीय बल की उत्पत्ति कहाँ से होती है। नाभिकीय बलों की उत्पत्ति या नाभिकीय बल की नाभिकीय बलों की उत्पत्ति मतलब ये उत्पन्न इसकी जो उत्पत्ति है ये स्टार्टिंग कहाँ से होता है, इसकी ओरिजिन कहाँ है। तो आधुनिक विचार के अनुसार नाभिकीय बलों की उत्पत्ति नाभिकीय कण के मध्य, नाभिकीय कण के मध्य, कण के कण के मध्य मेसॉन के विनिमय से होता है। मेसॉन के विनिमय से। अब मेसॉन क्या है ये तो आप जान ही रहे हैं, पाई मेसॉन कण पढ़ाया था हमने, के मध्य मेसॉन के विनिमय से होता है, है ना, मेसॉन के, मेसॉन के विनिमय से होता है। ये बात समझेंगे हम लोग कि नाभिकीय बल की जो उत्पत्ति है, जो आपका nuclear force है, इसकी जो उत्पत्ति होती है, जो इसकी ओरिजिन है, वह नाभिकीय कण के मध्य, जो नाभिकीय कण है उसके मध्य मेसॉन के विनिमय से होता है। विनिमय का मतलब क्या हुआ? विनिमय का मतलब एक्सचेंज होता है, ठीक है ना, एक्सचेंज से होता है। तो अब यहां पर यह बात समझिए, जैसे ही हमने कहा कि प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य जो प्रतिकर्षण बल है वह नाभिकीय बल की तुलना में कम होता है, इसलिए नाभिकीय बल ज्यादा होता है, तो इसलिए वह अस्थायी होता है। तो अब यहां से बात उठती है कि नाभिकीय बल होता क्या है, नाभिकीय बल कहां से उत्पन्न होता है। तो नाभिकीय बल जो किसी एटम के न्यूक्लियर में जो वह प्रोड्यूस होती है वह होती है नाभिकीय कणों से। किससे? नाभिकीय कणों से, अर्थात न्यूक्लियर पार्टिकल से। उसके मध्य मेसॉन के विनिमय से, मेसॉन के एक्सचेंज से होता है। वह वह मेसॉन जो है, मेसॉन क्या है ये बात जानते ही हैं। मेसॉन एक कण होता है, मौलिक कण है, है ना, जिसकी खोज कब हुई थी? 1935 में युकावा, एच युकावा नामक वैज्ञानिक ने किया था। और यह जो है इसका द्रव्यमान इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान का 274 गुना होता है। इसके पहले वाले वीडियो में देखिएगा, हमने मेसॉन का जो है थंबनेल में ही लिख दिया है, तो वहां से भी आप समझ सकते हैं। तो वह जो है उसके माध्यम से होता है और इसका जीवन काल ten to the power minus eight second होता है। ये सब मैं मेसॉन के बारे में बता रहा हूं। और यह इलेक्ट्रॉन का 274 गुना होता है, यह एक अस्थायी कण होता है। तो ये सब हमने मेसॉन, पाई मेसॉन जिसका नाम है, आप, आप पढ़ेंगे तो इसको पाई मेसॉन भी कहा गया है। तो इस, इसके विनिमय से अर्थात इसके चेंज से होता है। तो नाभिकीय बल की उत्पत्ति नाभिकीय कण के मध्य, नाभिकीय बल की उत्पत्ति नाभिकीय कण के मध्य मेसॉन के विनिमय से होता है, मेसॉन के एक्सचेंज से होता है, है ना। इसकी नाभिकीय बलों की उत्पत्ति इस प्रकार से होती है। और क्या है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य बिंदु आवेशित मेसॉन का जो है विनिमय होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य। देखिएगा अभी सारा बात इसका लिखते हैं, प्रोटॉन और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य विद्युत आवेशित मेसॉन, विद्युत आवेशित, विद्युत आवेशित मेसॉन, यह एक कण है, है ना। विद्युत आवेशित मेसॉन का विनिमय होता है, का विनिमय होता है। तो अब यहां से समझिए कि यह मेसॉन का विनिमय कैसे होता है। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच, है ना, जो आपका प्रोटॉन है ये नाभिक में है और न्यूट्रॉन भी नाभिक है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य विद्युत आवेशित मेसॉन, ये जो मेसॉन है विद्युत आवेशित मेसॉन का विनिमय होता है। अब देखिए, एक नाभिक में प्रोटॉन भी मौजूद है, एक नाभिक में न्यूट्रॉन भी मौजूद है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन इसके मध्य जो है विद्युत आवेशित मेसॉन का विनिमय होता है। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच विद्युत आवेशित मेसॉन का विनिमय होता है और इस मेसॉन के विनिमय से नाभिकीय बल उत्पन्न होता है, जो कि दो प्रोटॉन के बीच होने वाले प्रतिकर्षण बल से काफी ज्यादा होता है। इसलिए कोई भी नाभिक अस्थायी होता है, है ना। ये बात याद रखिएगा कि ओरिजिनल में नाभिकीय बल जो nuclear force है वह क्या है, नाभिकीय कणों के मध्य मेसॉन का विनिमय है। जो nuclear force है, ये nuclear force है, ये न्यूक्लियर पार्टिकल के बीच जो होने वाला मेसॉन का विनिमय है, एक्सचेंज है, वही है। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य आवेशित मेसॉन का जो विनिमय है, है ना, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य विद्युत आवेशित मेसॉन का विनिमय है और यही विनिमय क्या कहलाता है आपका, नाभिकीय बल कहलाता है। और प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य जो आवेशित विद्युत आवेशित मेसॉन का विनिमय है, यह फोर्स जो है दो प्रोटॉन के बीच होने वाले प्रतिकर्षण बल से काफी ज्यादा होता है और इसी के कारण क्या है आपका नाभिक जो है अस्थायी होता है, है ना, कोई भी नाभिक जो है अस्थायी होता है। तो मेसॉन के विनिमय से जो है आपका विनिमय बल उत्पन्न होता है। यहां लिख सकते हैं मेसॉन, फिर मेसॉन के विनिमय से, फिर ये जो मेसॉन का विनिमय है विद्युत आवेशित मेसॉन, फिर मेसॉन के विनिमय से, फिर मेसॉन के विनिमय से, विनिमय का मतलब आप जानते ही हैं, एक्सचेंज से लिख सकते हैं। फिर आ, मेसॉन के विनिमय से से विनिमय बल उत्पन्न होता है। विनिमय बल क्या बोलते हैं, विनिमय बल, अर्थात आप इसको एक्सचेंज फोर्स कह सकते हैं, एक्सचेंज फोर्स। तो यहां से आपका एक्सचेंज फोर्स उत्पन्न होता है, उत्पन्न होता है। और यही जो एक्सचेंज फोर्स उत्पन्न हुआ ये क्या करता है, नाभिकीय कणों को एक दूसरे से बांधे रहता है और, और यही विनिमय बल, विनिमय बल नाभिक को एक दूसरे से बांधे रहता है, नाभिकीय कणों को एक दूसरे से बांधे रहता है, नाभिकीय कणों को एक दूसरे से, कणों को एक दूसरे से बांधे रहता है, एक दूसरे से बांधे रहता है। मतलब यही जो है एक दूसरे से बांध बांधे रहता है, ये नाभिकीय कणों को एक दूसरे से बांध के रखता है, है ना। अगर आपको इसका फिगर दिखाना हो तो यहां पर आप न्यूट्रॉन को दिखाइए, यहां पर आप प्रोटॉन को दिखाइए, और ये जो बीच वाला भाग है इसमें पाई मेसॉन को दिखाइए। यही पाई मेसॉन कण है, है ना, जो विद्युत आपका विद्युत आवेशित मेसॉन कण है, जो किसी भी नाभिक को स्टेबल रखने में इसका सबसे बड़ा योगदान है। तो मित्र क्या बोला कि नाभिक नाभिक बलों की उत्पत्ति नाभिकीय कण के मध्य मेसॉन के विनिमय से होता है, अर्थात मेसॉन कण के एक्सचेंज से होता है। तो नाभिकीय बल कुछ नहीं है, नाभिकीय बल क्या है, ये नाभिकीय कणों के मध्य जो मेसॉन का विनिमय है यही है। तो मेसॉन का विनिमय ही अगर नाभिकीय बल है तो मेसॉन का विनिमय किसके किसके बीच होता है, तो मेसो, मेसॉन कण का विनिमय जो है, जो आपका आ, आ, मेसॉन कण जो आपका क्या है, नाभिकीय बलों की उत्पत्ति नाभिकीय कण के मध्य मेसॉन के विनिमय से होता है, और मेसॉन क्या है, विद्युत आवेशित मेसॉन है। तो ये जो विद्युत आवेशित मेसॉन है इसका विनिमय जो नाभिकीय कणों के मध्य होता है तो किसके किसके बीच होता है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य विद्युत आवेशित मेसॉन का विनिमय होता है, एक्सचेंज होता है। फिर मेसॉन के विनिमय से विनिमय बल अर्थात एक्सचेंज फोर्स उत्पन्न होता है। इस मेसॉन के विनिमय से जब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के मध्य विद्युत आवेशित मेसॉन का विनिमय होता है तो इससे क्या होता है, इससे विनिमय बल अर्थात एक्सचेंज फोर्स उत्पन्न होता है, और यही विनिमय बल नाभिकीय कणों को एक दूसरे से बांधे रहता है। यही विनिमय बल क्या करता है, नाभिकीय कण को एक दूसरे से बांधे रहता है। यहां देखिए, यहां आपका न्यूट्रॉन है, यहां आपका प्रोटॉन है, और बीच में ये क्या है, पाई मेसॉन कण है, जिसको आप विद्युत आवेशित मेसॉन भी कह सकते हैं। यहां अगर लिखना हो तो हम लिख सकते हैं विद्युत आवेशित मेसॉन, विद्युत आवेशित मेसॉन। तो ये क्या हो गया, विद्युत आवेशित मेसॉन कण हो गया, ठीक है ना, या इसी को आप पाई मेसॉन बोलते हैं। तो यह जो है दोनों को, न्यूट्रॉन को और प्रोटॉन को क्या कर रहा है, विनिमय फोर्स से, विनिमय बल से, एक्सचेंज फोर्स से एक दूसरे को जकड़े हुआ है। और यही बल जो है ज्यादा हो जाता है दो प्रोटॉन प्रोटॉन के मध्य प्रतिकर्षण बल से। इसीलिए दो प्रोटॉन क्या होते हैं, एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं, उसके बावजूद भी नाभिक को हटा, नाभिक वो अस्थायी नहीं होता, अस्थायी होता है, फिर भी वो साथ साथ रह लेते हैं। इसका मेन कारण क्या है, तो मेन कारण है ये विनिमय बल। यही विनिमय बल आपका क्या कहला रहा है, नाभिकीय बल कह रहा है, nuclear force कहला रहा है। तो हमको लगता है मित्र इसमें ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है जो आपको समझ में नहीं आई होगी। अगर समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को एक बार और देख लीजिएगा, सारी बातें क्लियर है, कोई ऐसी चीजें नहीं है जो आपको याद नहीं रहेगा। याद रखना है कि आ, जो आपका आ, नाभिकीय बल जो है वो कितने दूरी तक काम करता है, तो नाभिकीय बल केवल टू फर्मी से थ्री फर्मी अर्थात दो फर्मी से तीन फर्मी तक की दूरी तक ही एक्टिव होता है, जो कि आपका एक फर्मी में ten to the power minus fifteen metre होते हैं। फिर मेसॉन कण है, उसको आपको हमने पढ़ाया ही अगले वीडियो में। तो आज वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं अगले दिन अगले टॉपिक के साथ। स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।